सत्संग के तीसवें भाग को प्रारंभ करते हैं। एक साधक ने महर्षि से पूछा कि महर्षि, भय, दुख, पीड़ा, शोक, इनसे मुक्त कैसे हों? तब महर्षि ने कहा, भय क्या है? यह एक विचार मात्र है, एक संकल्प मात्र है। यदि आत्मा के अतिरिक्त कोई वस्तु हो तो भय का कारण बनती है। अन्य को कौन देखता है? पहले अहंकार का उदय होता है और दृश्य पदार्थों को बाह्य रूप में देखता है। यदि अहंकार उदय न हो तो केवल आत्मा ही रहती है तथा वहां अन्य कुछ भी नहीं रहता। बाह्य संसार कुछ भी नहीं। अपने से अन्य बाहर कुछ देखने के लिए दृष्टा का अंदर होना आवश्यक है। उसे प्राप्त कर कोई संशय उदय नहीं होता, कोई भय नहीं रहता। भय ही नहीं, अहंकार के चारों ओर जितने भी संकल्प हैं वे भी इसी के साथ विलीन हो जाते हैं। यदि तुम्हें भय से मुक्त होना है तो तुम्हें वास्तविक तुम्हारा जो स्वरूप है उसे जानना होगा, अपने अहंकार को देखना होगा, वह उदय कहाँ से होता है, उस स्रोत के अंदर तुम्हें जाना होगा। महर्षि, सामान्य पद्धति से जिसमें साधन चतुष्टय की अपेक्षा रहती है, मुक्ति प्राप्ति के लिए यह पद्धति सीधी प्रतीत होती है। हाँ, समस्त दुर्गुण अहंकार के चारों ओर रहते हैं। अहंकार के नष्ट होने से साक्षात्कार स्वतः ही हो जाता है। देखो, आत्मा में न सद्गुण है न दुर्गुण। आत्मा सर्वगुणों से मुक्त है। गुण केवल मन की उपाधि है। आत्मा गुणातीत है। जहां ऐक्य है वहां द्वैत भी होगा। एक के अंक से अन्य संख्याएं उत्पन्न होती हैं। सत्य न एक है न दो, वह यथावत है। संकल्प शून्य स्थिति को ऐसे ही रहने दो, इससे अपना कोई संबंध मत मानो। जिस प्रकार जब तुम चलते हो उस समय पग स्वतः ही अनायास उठते रहते हैं, इसी प्रकार तुम्हारे कार्यों में भी है। किंतु संकल्प शून्य अवस्था तुम्हारी क्रियाओं से प्रभावित नहीं होती है। महर्षि, फिर कार्यों में सद असद का विवेक क्या है?
सद असद विवेक स्वतः अंतः स्फूर्त ही होगा। अर्थात महर्षि अंतः प्रज्ञा ही मुख्य है, अंतः प्रज्ञा का विकास भी होता रहता है। जिन्होंने महान सत्यों का आविष्कार किया है, उन्होंने वह आत्मा की शांत गहराइयों में किया है। अहंकार भूमि पर पड़ती व्यक्ति की छाया की तरह है। यदि कोई इसे गाढ़ने का प्रयास करे तो मूढ़ता होगी। आत्मा केवल है, यदि सीमित है तो यह अहंकार है, यदि निस्सीम है तो यह अनंत है, सत्य है। बुदबुदे एक दूसरे से भिन्न है तथा अनेक हैं, किंतु समुद्र केवल एक है। इसी प्रकार अहंकार अनेक है, जबकि आत्मा एक है और केवल है। जब तुम्हें बताया जा चुका है कि तुम अहंकार नहीं हो, तुम्हें सत्य की अनुभूति करनी चाहिए। अब भी तुम स्वयं को अहंकार से संबद्ध क्यों मानते हो? यह उस कथन के सदृश है जिसमें औषधि खाते समय बंदर का संकल्प करने से मना किया गया है। यह असंभव है। सामान्य जनता की यही कठिनाई है। सत्य की चर्चा करने पर भी तुम शिवोहम अथवा अहम ब्रह्मास्मि का ध्यान क्यों करते रहते हो? इसके महत्व की खोज करके इसे समझना आवश्यक है। शब्दों का जाप अथवा उन पर मनन मात्र ही पर्याप्त नहीं है। केवल अहंकार का त्याग ही सत्यता है। अहंकार को जानकर उसको नष्ट कर दो। चूंकि अहंकार कोई वास्तविक वस्तु नहीं है, अतः यह स्वतः ही नष्ट हो जाएगा एवं सत्यता अपने आप प्रकाशित होगी। यह प्रत्यक्ष पद्धति है, जबकि अन्य पद्धतियों में अहंकार बना ही रहता है। उन पद्धतियों में से अनेक संशय पैदा होते हैं एवं शाश्वत प्रश्न अंततः हल करने के लिए बना रहता है, अर्थात उसके संशय, उसके प्रश्न कभी भी खत्म नहीं होते। किंतु इस पद्धति में अंतिम प्रश्न, पहला प्रश्न एक ही है तथा आरंभ से ही यह सामने आ जाता है। इस प्रकार से की जाने वाली खोज में किसी साधना की आवश्यकता नहीं रहती। इससे बढ़कर और कोई रहस्य नहीं है कि स्वयं सत्यता होते हुए भी हम सत्यता प्राप्त करना चाहते हैं। हम सोचते हैं कि किसी वस्तु ने हमारी सत्यता को ढक लिया है और सत्यता को प्राप्त करने के लिए पहले इसको नष्ट करना आवश्यक है।
यह हास्यास्पद है। एक दिन आएगा जब तुम भूतकाल में किए गए अपने प्रयासों पर हंसोगे। जिस दिन तुम इस प्रकार हंसोगे वह आज ही और यही है। महर्षि, मैं नाद पर एकाग्र होने का अभ्यास कर रहा हूं और जानना चाहता हूं कि क्या यह पद्धति ठीक है। निर्धारित पद्धतियों में नाद पर ध्यान भी एक पद्धति है। इसके समर्थक इस पद्धति को एकदम विशेष उत्तम मानते हैं। उनके अनुसार यह पद्धति सबसे अधिक सरल है। जिस प्रकार बालक को लोरियां गाकर सुलाते हैं, उसी प्रकार नाद मनुष्य को शांत कर समाधि अवस्था में प्रविष्ट करा देता है। फिर जिस प्रकार एक राजा लंबी यात्रा से लौटे अपने राजकुमार को स्वागत के लिए राज्य के संगीताचार्यों को अगवानी हेतु भेजता है, उसी प्रकार नाद भक्त को परमात्मा के प्रसाद में आनंद पूर्वक ले जाता है। नाद से एकाग्रता सहज में हो जाती है। नाद की अनुभूति कर लेने पर स्वयं इसे ही लक्ष्य नहीं बना लेना चाहिए। नाद लक्ष्य नहीं है, दृष्टा को दृढ़ता से पकड़ना होगा, अन्यथा उसका परिणाम होगा शून्य। यद्यपि दृष्टा शून्य में भी है, किंतु उसे विभिन्न प्रकार के नाद के समाप्त हो जाने का भान नहीं रहेगा। उस शून्य में भी जागरूक रहने के लिए व्यक्ति को अपनी स्वयं की आत्मा को स्मरण रखना आवश्यक है। नाद उपासना उत्तम है। यह और भी उत्तम होगा यदि इसे विचार से संबद्ध कर दिया जाए। इस प्रणाली से नाद चिन्मय तथा तन्मय हो जाता है। नाद एकाग्रता में सहायता अवश्य देता है। महर्षि, मैं आत्मनिर्भर होना चाहता हूं युवावस्था से ही, लेकिन मुझे सुनाई कम देता है और यह मुझे बाद में आत्मनिर्भर बनने में नुकसान पहुंचाएगा। यह बात मुझे चिंतित कर रही है, मैं क्या करूं? तुम आत्मनिर्भर नहीं होना चाहते, तुम अहंकार निर्भर होना चाहते हो। यह अच्छा होगा कि तुम अहंकार निर्भरता को नष्ट कर दो और वास्तव में आत्मनिर्भर हो जाओ। चिंता का कोई कारण नहीं है। इंद्रिय निग्रह आत्म साक्षात्कार की प्रारंभिक आवश्यकता है। तुम्हारे हित के लिए तुम्हारी एक इंद्रिय का निग्रह स्वयं परमात्मा ने ही कर दिया है। यह तो और भी अच्छा है। इसे चिंता का विषय मत मानो, अपने लिए उत्साह का विषय बनाओ।
महर्षि, मुझे विनोद तो अच्छा लगा, लेकिन इससे मेरे आत्मसम्मान को ठेस पहुंची है। देखो, आत्मा केवल एक ही है। जब तुम अपनी भूलों के लिए अपने आप को दोषी ठहराते हो, तब भी क्या तुम्हें ठेस पहुंचती है? यदि तुम आत्मभाव में दृढ़ हो जाओ तो तुम्हें दोषी ठहराने वाला कोई दूसरा नहीं होगा। जब तुम जगत को देखते हो तो आत्मा की धारणा नहीं रहती। इसके विपरीत आत्मा पर दृढ़ रहो तो जगत की प्रतीति नहीं होगी। एक अन्य साधक ने पूछा कि महर्षि, मैं उत्तम ढंग से ध्यान करना चाहता हूं तो कैसे सीख सकता हूं? तो महर्षि ने पूछा, क्या तुमने ईश्वर तथा उसके गुणों पर विचार किया है? मैंने इन विषयों पर पढ़ा है तथा चर्चा की है। अच्छा, यदि इंद्रियों को स्पष्टतया व्यक्त किए बिना इसका मन में ध्यानपूर्वक विचार चलता रहे तो यही ध्यान है। महर्षि, मेरा तात्पर्य गुप्त मार्ग तथा मैं कौन हूं में वर्णित ध्यान से है। इसकी तीव्रता से इच्छा करो जिससे कि मन भक्ति में द्रवीभूत हो जाए। कपूर के जलने के बाद कुछ भी शेष नहीं रहता है। मन कपूर की तरह है। जब यह कुछ भी शेष नहीं रहेगा तब आत्मा में परिवर्तित हो जाएगा और यही आत्म साक्षात्कार है। महर्षि, शांति कैसे प्राप्त करें? तुम्हारी सहज स्थिति वही है। मन सहज शांति में बाधा डालता है। हमारी खोज केवल मन में है। मन की शोध करो, तब वह लुप्त हो जाएगा। मन नाम की कोई सत्ता नहीं है वास्तव में। संकल्पों के उदय होने के कारण हम उनके मूल की कल्पना कर लेते हैं। उसे हम मन की संज्ञा देते हैं। उसकी खोज करने से कि वह क्या है, पता लगता है कि उस जैसी कोई वस्तु नहीं है। इसके नष्ट हो जाने पर शाश्वत शांति प्राप्त होगी। महर्षि, फिर बुद्धि क्या है? यह विचार अथवा विवेक की शक्ति है। ये केवल नाम है। चाहे अहम भाव हो, मन अथवा बुद्धि हो, सब एक ही है। किसका मन, किसकी बुद्धि? अहम भाव की। क्या अहम भाव वास्तविक है? नहीं। हम अहम भाव को ही भ्रांतिवश बुद्धि अथवा मन कहते हैं।
महर्षि, एक जगह मैंने पढ़ा है कि आत्मा ही आत्मा का समाधान करता है, विवरण अथवा शब्द नहीं। ऐसा ही है। तुम कितना ही जान लो, ज्ञान की सीमा थोड़े ही है। तुम संशयकर्ता की ओर नहीं देखते हो तथा संशयों को हल करना चाहते हो, पर यदि तुम संशयकर्ता पर टिको तो संशय लुप्त हो जाएंगे। अर्थात संशय की जड़ संशय के हल से कदापि समाप्त नहीं होती।